Hello and welcome back to my channel. दोस्तों, आज मैं रीपॉट करने वाला हूँ कड़ी पत्ते के पौधे को और इस वीडियो में मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा इस कड़ी पत्ते के पौधे के बारे में, इसकी सनलाइट रिक्वायरमेंट, इसकी वाटर रिक्वायरमेंट, इसको किस टाइम लगाना चाहिए साल के और किस टाइम नहीं लगाना चाहिए, इसे कब रीपॉट करना चाहिए कब नहीं करना चाहिए, और और भी बहुत सारी बातें करेंगे इस कड़ी पत्ते के प्लांट के बारे में। लेकिन उससे पहले मैं जिस पॉट में इस कड़ी पत्ते के पौधे को लगाना चाहता हूँ उसके अंदर पिगवीड उगी हुई है, तो पहले मैं वो पिगवीड निकालूंगा और उसके बाद इसमें कड़ी पत्ते को रीपॉट करूँगा। इस पिगवीड को मैं निकालते हुए आपको इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि मैं इसकी रूट्स भी आपको दिखाना चाहता हूँ। इसकी रूट्स मेरे को बहुत इंटरेस्टिंग लगती हैं, तो I thought कि आपके साथ भी शेयर कर लूँ। और सच बताऊँ तो मुझे ये मिट्टी से निकालते हुए भी बहुत सेटिस्फाइंग लगता है। इसकी रूट्स अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल रेडिश जैसी लगती है, मतलब आप यकीन नहीं करेंगे लेकिन बिल्कुल मिनिएचर रेडिश जिसे कहते हैं वैसी लगती है। ये देखिए इसकी रूट्स, लग रहा है ना बिल्कुल मूली जैसी। I am not too sure कि ये वीडियो में जस्टिफाई हो रहा है या नहीं हो रहा है, लेकिन देखने में अगर असली में आप इसे देखेंगे तो बिल्कुल आपको मूली लगेगी। अब हमारा पॉट साफ़ हो चुका है, तो अब हम बात कर लेते हैं अपने कड़ी पत्ते के पौधे के बारे में। मेरे पास ज़मीन नहीं है इसलिए मैं इसको पॉट में लगा रहा हूँ, अदरवाइज़ कड़ी पत्ते का पौधा जो है सबसे आसानी से ज़मीन में ही बढ़ता है और पॉट में लगाना और इसे बढ़ाना बहुत कॉम्प्लिकेटेड टास्क बन जाता है, क्योंकि और आपको इसको बहुत ज़्यादा केयर देनी पड़ती है तभी जाके ये थोड़ा फलता फूलता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि कड़ी पत्ते का पौधा जो है बहुत ही नखरे वाला और सेंसिटिव प्लांट है, तो इसको रीप्लांट आप तब तक ना करें जब तक आपको बहुत ही ज़्यादा मजबूरी ना हो। जैसे कि जब तक इसका पॉट ना टूट जाए या फिर ये रूट बाउंड ना हो जाए, इसे आप रीपॉट ना करें, क्योंकि इसकी रूट्स नए पॉट के साथ नई मिट्टी के साथ जल्दी एडजस्ट नहीं कर पाती। और अगर ये छोटा है तो मोस्ट ऑफ the time ये रीपॉट करने से मर जाता है। मगर एक बार अगर ये स्टेबल हो गया तो ये पेरिनियल प्लांट है, उसके बाद ये पूरे साल चलता है। फिर उसके बाद पूरे साल इसे कुछ नहीं होने वाला, बस इसको आपको विंटर्स में फ्रॉस्ट से यानी ओस से बचाना होता है। अगर विंटर्स में आपने इसे ओस से बचा लिया है तो आप समझ लीजिए कि आपका प्लांट बिल्कुल सदाबहार प्लांट है। लेकिन आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि नवंबर से जनवरी मतलब कि ठंड के मौसम में इसमें पत्तियां उगना बंद हो जाती हैं, मतलब कि इसमें कोई भी नई पत्ती नहीं आएगी और ये एक डोरमेंसी फेज़ में चला जाता है, क्योंकि कड़ी पत्ता टेक्निकली एक समर प्लांट है और अगर समर टाइम में आप इसे लगाएंगे तो ये अच्छे से फलेगा फूलेगा। इसीलिए इसको लगाने का बेस्ट टाइम जो है वो है फरवरी से सितंबर या मैक्सिमम अक्टूबर। अब बात कर लेते हैं इसकी सनलाइट रिक्वायरमेंट के बारे में। कड़ी पत्ते को दिन में लगभग तीन से चार घंटे की डायरेक्ट धूप चाहिए होती है, मतलब सीधी धूप, और अगर इससे ज़्यादा मिल सके तो इसके लिए और भी अच्छा है। लेकिन अगर टेम्परेचर पैंतीस चालीस डिग्री से भी ऊपर जा चुका है तो फिर आपको इसको डायरेक्ट धूप से बचाना पड़ेगा, क्योंकि वो धूप जो है इसकी पत्तियों को जला देगी। अगर वाटरिंग की बात करें तो इसमें पानी आप तभी डालें जब इसकी ऊपर की एक से दो इंच की सॉइल जो है बिल्कुल सूख जाए।
इसकी सॉइल को आपको सौगी कभी भी नहीं होने देना है, अदरवाइज़ इसकी रूट्स जो हैं ओवर वाटरिंग की वजह से सड़ जाएंगी। और sardiyon के टाइम पे आपको इसकी वाटरिंग को और भी ज़्यादा कम कर देना है, सात से दस दिन में सिर्फ एक बार। लेकिन अगर आपको इसकी सॉइल बिल्कुल सूखी लगे तो आप इससे पहले भी इसमें पानी डाल सकते हैं। कड़ी पत्ते के प्लांट के रूट्स में से भी बेबी प्लांट्स निकलते हैं, जैसे आपने देखा होगा एलोवेरा में या स्नेक प्लांट में। तो आप इसको उन बेबी प्लांट से भी प्रोपोगेट कर सकते हैं, सीड से भी प्रोपोगेट कर सकते हैं और इसकी कटिंग से भी प्रोपोगेट कर सकते हैं। और इसमें कोई भी पर्टिकुलरली स्पेशल खाद नहीं चाहिए होती है, आप इसमें कोई भी खाद डाल सकते हो, जैसे कि वर्मी कंपोस्ट, सरसों खली या फिर जो भी खाद आपके पास अवेलेबल हो। और इस वीडियो में मैंने ऑलमोस्ट सभी कुछ कवर कर दिया है इस कड़ी पत्ते के पौधे के बारे में। अगर आपको ये वीडियो किसी भी तरीके से हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने गार्डनर दोस्तों के साथ ये वीडियो प्लीज़ शेयर कीजिए। आज के लिए इतना ही। Happy gardening.